Okay, uh, hello everyone, I welcome you all in this session. So basically मेरा प्लान तो ये था कि व्हाइट बोर्ड पे आपको Dirac Delta Function, बेसिकली यहाँ पे जो हम बात करेंगे that is all about Three Dimensional Dirac Delta Function की, ठीक है। Three Dimensional Dirac Delta Function, देखो इसका ऐसा है कि मैं इसकी थ्योरी आपको दे चुका हूँ, ठीक है, और एक इंपॉर्टेंट सा आपको रिलेशन बताया था, आई होप आपको वो याद होगा कि del dot R upon R square that is given by, ये क्या होता है आपका 4 pi del cube into R, मतलब del cube of R, right. ये चीज़ मैंने आपको लास्ट क्लास में बताई थी, अगर आपको याद होगा तो, ठीक है। आज हम क्या करेंगे, इसी के कुछ न्यूमेरिकल्स हैं, आप ग्रिफिथ्स के एक्सरसाइज निकाल सकते हो, ठीक है। ग्रिफिथ्स जो बुक है इसकी आप एक्सरसाइज निकालो, यहाँ पे देखना कि ग्रिफिथ्स में Dirac Delta Function, Three Dimensional Dirac Delta Function के बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं। सो हम एक एक करके उन्हीं में से कुछ प्रॉब्लम्स को डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि मतलब बेसिकली अगर आप साथ में कर लोगे, मतलब देखो हमेशा टब, मतलब प्लान ये रखना कि क्वेश्चन जैसे ही मैं आपके सामने रखूं, आपको क्या करना है, वीडियो को थोड़ा कुछ देर के लिए पॉज कर लेना, पॉज करने के बाद क्या करना, देखना, अपने खुद से ट्राई करना कि विद प्रॉपर्टीज आपको वो चीज़ें याद है या नहीं है, और उसके बाद फिर देखना कि आपका सोल्यूशन जो है वो ठीक है या नहीं है। कम से कम एटलीस्ट अपना अप्रोच जो है वो अपना जो है प्लीज़ एक बार ट्राई करना कि आपका अप्रोच जो एटलीस्ट वो सही है या नहीं है, ठीक है। तो देखो ध्यान से, हम एक क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। आई होप आपकी, आपको इसकी प्रॉपर्टी सारी पता होगी, ठीक है। अगर नहीं भी पता तो एक दो प्रॉपर्टी मैं लिख देता हूँ कि अगर del cube R minus R naught और एफ आर अगर हम लिख रहे हैं तो यहाँ पे क्या है कि that is equal to D tau. अगर ये आपका क्या है कि यहाँ पे क्या होता है कि वॉल्यूम रीजन होता है, तो आपका इस वॉल्यूम रीजन के अंदर अगर ये are not लाई कर रहा है, in that case this will be equal to F R naught, और अगर वो लाई नहीं कर रहा है in that case that will be zero. और एक आपका लॉ था सिंपल सा, मतलब जो आपका ये था प्रॉपर्टी थी आपकी del cube K times R, so that is given by, इसकी वैल्यू क्या हो जाती है, that is simply given by 1 over mod of K cube into del of R. तो ये कुछ दो तीन प्रॉपर्टीज हैं, अगर आप ढंग से, और ये एक प्रॉपर्टी, ठीक है, अगर इनका आप सही से यूज करोगे तो आप इसके कोई भी क्वेश्चन, किसी भी क्वेश्चन को बहुत आराम से कर सकते हो। जैसे ग्रिफिथ्स के एक्सरसाइज में, सॉरी सॉल्व प्रॉब्लम्स में एक क्वेश्चन है, आप उसको एक बार ढंग से देखना, ठीक है, आपको समझ आ जाएगा कि अपने को क्या करना है क्या नहीं करना है, ठीक है। जैसे देखो यहाँ पे क्या है कि आपको कैलकुलेट करना है J, and J is given by volume given है यहाँ पे, ठीक है, उसके बाद आर स्क्वायर प्लस टू और उसके बाद डेल डॉट आर अपॉन, देखो ध्यान से, del dot R upon R square और उसके बाद डी टाउ, ये वॉल्यूम एलिमेंट हो गया आपका। अब यहाँ पे क्या दिया where V is a sphere of radius R, ये जो है this is basically a sphere of radius R, of radius R, origin जो है ये इसका सेंटर है, ओरिजिन एज अ सेंटर, ठीक है। ये चीजें, ये चीज जो है वो आपको गिवन है, ठीक है, दिस पार्ट इज ओके। अब देखो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखो तो आप इसको कैसे लिख सकते हो, अब इसको हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। देखो आपका जे क्या है, that is basically R square plus two, ठीक है, और ये क्या हो जाता है आपका 4 पाई डेल क्यूब और आर, ठीक है। और इसको क्या लिखोगे, आर माइनस आर नॉट आप लिखोगे। आर माइनस आर नॉट मतलब यहाँ पे आर नॉट की वैल्यू क्या आपकी, बेसिकली दैट इज जीरो, क्योंकि आर को हमने क्या कर दिया, आर माइनस आर नॉट, और उसके बाद यहाँ पे आपका डी टाउ, यही है ना, तो आर माइनस को जीरो कर देते हैं। अब एक बात बताओ, जीरो जो है वो तो उस स्फीयर के अंदर ही है ना जिसका रेडियस आर है, राइट। अगर ये है तो आप यहाँ पे ये प्रॉपर्टी आपने देखी है, यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या होती है, एफ आर। मतलब क्या करना, जहां जहां पे आर है वहां पे आर की वैल्यू क्या पुट कर देनी है आपको, जीरो कर देनी है। मतलब सिंपली क्या हो जाएगा, that will be simply written as four pi, four pi तो रहेगा ही यहाँ पे, ये टर्म, ये टर्म और ये टर्म पूरा मिलकर आपको क्या दे देगा, जीरो का स्क्वायर प्लस टू, राइट। क्योंकि आपको क्या करना है, R equal to R naught रखना है और आर नॉट की वैल्यू यहाँ पे जीरो है, ठीक है। तो आपका सीधा आंसर क्या हो जाएगा, eight pi. So eight pi will be the right answer, ठीक है। एक क्वेश्चन ये हो गया, ठीक है। आई होप ये वाली चीज आपको समझ आ गई होगी, ठीक है। अच्छा, अगर अगले क्वेश्चन के बारे में बात करें, और कुछ ऐसे क्वेश्चन थे जिनको आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है, इसके आ, मतलब बेसिकली सॉल्व अनसॉल्व कहीं से भी। मैं एक क्वेश्चन आपको करा देता हूँ, आ, आप इसको चेक करना एक बार, ठीक है। आ, ये क्वेश्चन ले लेते हैं, चलो एक्सरसाइज से ही क्वेश्चन लेते हैं। यहाँ पे देखो ध्यान से गिवन है कि आपको क्या कैलकुलेट करना है, ध्यान से देखना कि आपको कैलकुलेट करना आर डॉट, देखो ध्यान से, डी माइनस आर, ठीक है, डी माइनस आर, ये सारे वेक्टर्स हैं, उसके बाद डेल क्यूब, उसके बाद ई माइनस आर, ये गिवन है डी टाउ, ये गिवन है, ठीक है। और यहाँ पे डी क्या गिवन है, D vector that is given by one two three, ये गिवन है, ठीक है। और ई जो वेक्टर आपको गिवन है that is simply three two one. और आपको क्या गिवन है, v is a sphere of radius one point five, v जो है that is a sphere of radius, ध्यान से देखना, of radius one point five and centred at, centred कहां पे, सेंटर्ड एट टू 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 पे, ठीक है। ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को आप थोड़ा ढंग से एक बार रीड करो अच्छे से, ठीक है। ये क्वेश्चन अगर मैं आपको बता दूं तो ये प्रॉब्लम 1.48 का है, ठीक है, ग्रिफिथ्स का ये प्रॉब्लम 1.48 है, मेरे ख्याल से हर एक एडिशन में ये प्रॉब्लम एक ही जगह पे है, ठीक है। इसका क्वेश्चन नंबर 1.48 क्वेश्चन नंबर जो है डी है। आप इसको एक बार देखो क्वेश्चन को, ठीक है। क्या करना है आपको, दिया हुआ क्या है, ई माइनस आर है। तो सबसे पहले तो इस चीज को आप क्लियर कर लो कि ई माइनस आर को आप करोगे क्या। आपको पता है कि कभी भी ये ई माइनस आर के फॉर्म में आप इसको नहीं लिख सकते क्योंकि आपका आर है ना, राइट। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसको आर माइनस ई के फॉर्म में करना पड़ेगा। तो सबसे पहला टर्म क्या करोगे आप, del cube E minus R, and this can be written is, इसको क्या लिखोगे, डेल क्यूब, यहां पे नेगेटिव कॉमन ले लो, अब क्या करोगे, R minus E, right. Negative of one common आ गया, इसका मतलब क्या हो गया, वन अपॉन के क्यूब, क्योंकि के की वैल्यू यहाँ पे क्या है, माइनस वन, तो माइनस वन का क्यूब तो वो क्या हो जाएगा, वन ही हो जाएगा, और del cube of R minus E. I hope this part is also okay. तो इसको आप उठा के वहां पे पुट करो, आपका क्या क्वेश्चन हो जाएगा, basically now you have to solve this thing कि आर डॉट, आर डॉट क्या करना है आपको, डी माइनस आर, ठीक है, डी माइनस आर, और उसके बाद क्या करना है, del cube R minus E. ये चीज आपको समझ आ गई, I hope this part is okay, ठीक है। अब देखो, अब अपने को क्या करना है कि ये चेक करना है कि ये जो मेरा ई है वो स्फीयर के अंदर है या नहीं है। अब देखो स्फीयर का जो सेंटर गिवन है वो क्या गिवन है, ध्यान से देखो, स्फीयर का जो सेंटर गिवन है that is given by, uh, that is, uh, 2 2 2, ये इसका सेंटर हो गया 2 2 2 है। इसका रेडियस जो है दैट इज 1.5, रेडियस जो है दैट इज 1.5। अब थोड़ा ध्यान से देखना, आपको ई वेक्टर चेक करना, ई का पोजीशन वेक्टर क्या दिया हुआ है 3 2 1, 3 2 1, थोड़ा सा आगे लेके इधर कहीं कर लेते हैं कि आपका जो पोजीशन वेक्टर है E that is 3 2 1, मान लेते हैं कि ई जो है वो 3 2 1 है। देखो अभी तक हम ये नहीं डिसाइड कर पा रहे हैं कि ये जो पॉइंट है ये इसके अंदर है या बाहर है, मैंने आर्बिट्रेरीली कहीं पे बना दिया। अब देखो होगा क्या, आप इस लाइन को मिला दो, ठीक है, अगर ये जो लेंथ है इस लेंथ को अगर मैं ए कंसीडर कर लूं तो ए अगर रेडियस से बड़ा हुआ तो इसका मतलब क्या होगा, ये पॉइंट, ये जो पॉइंट है ई पॉइंट जो है इसके बाहर लाई करेगा। और अगर जो है ए जो है, अगर ये जो ए है ये अगर लेस देन आर हुआ, इसका मतलब क्या हो गया, ये इसके अंदर होगा। तो उसी चीज को अपने को चेक करना है, तो एक बार चेक कर लेते हैं उस चीज को कि अपनी लेंथ क्या हो जाएगी। लेंथ विल बी बेसिकली अगर ए की वैल्यू कर, ए की वैल्यू की स्क्वायर कर देते हैं क्योंकि 1.5 का सीधा स्क्वायर कर दोगे आप, तो ये क्या हो जाएगा 3 माइनस 1 का स्क्वायर प्लस 2 माइनस 2 का स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा 1 माइनस 2 का स्क्वायर या 2 माइनस 1 का square. So that is basically 2 का स्क्वायर प्लस 0 प्लस 1 का स्क्वायर, मतलब ये कितना हो गया 4 plus 1 that is equal to 5। और अगर आप बात करो यहां पे 1.5 के स्क्वायर की, राइट, रेडियस कितना गिवन है, ध्यान से देखो, रेडियस इज बेसिकली 1.5, तो रेडियस जो है अगर आप 1.5 का स्क्वायर करोगे this will be what 2.25। I hope this part is okay, ठीक है, अगर मैंने कहीं पे गड़बड़ करी नहीं है या सो दिस विल बी 3, नहीं दिस विल बी 3 माइनस 2 का square, so this will be basically 1 का square, so this will be 1 का square, so that will be 2, sorry तो 2 आ रहा है ये, और इसका स्क्वायर कितना 2.25, मतलब क्या हुआ कि ये जो ई पॉइंट है ये आपका स्फीयर के अंदर ही है, इसका और इसका डिस्टेंस ये जो है इस, इससे 1.5 से कम है, मतलब ये जो पॉइंट होगा ये आपके स्फीयर के अंदर, स्फीयर के अंदर है, मतलब अब क्या करना आपका del cube R minus R naught, R naught की वैल्यू तो ये वाली आपकी होगी, राइट। तो अब इसको क्या लिखोगे, आर की जगह पे क्या कर देना, सिंपली आपको ई पुट कर देना। तो क्या करोगे इसको, ये सारा खत्म हो जाएगा आपका, क्या बन जाएगा ई डॉट, अब ध्यान से देखो डी माइनस आर, मतलब क्या करना है यहाँ पे डी माइनस ई, और उसके बाद और कुछ बचा, कुछ भी नहीं बचा, खत्म काम, ये हो गया आपका। अब ई की वैल्यू क्या दी हुई है, देखो ध्यान से, ई जो वेक्टर गिवन है आपका, E is basically 3 2 1, मतलब क्या करोगे इसको 3 I cap plus 2 J cap plus 1 K cap, ठीक है, और उसके बाद डी माइनस ई, और डी के, डी का मतलब क्या गिवन है I cap plus 2 J cap plus 3 K cap minus कितना हो जाएगा ई अगेन, ई की वैल्यू ले लेते हैं वहीं से 3 I cap plus 2 J cap minus K cap. I hope this part is also okay. मतलब क्या किया मैंने, ई डी ई इन सब की वैल्यू यहां पे पुट कर दी। अब आप सॉल्व कर लो, 3 I cap plus 2 J cap plus K cap, ठीक है, that is dotted with 1 minus 3 that is equal to minus 2 I Plus two j plus two j that is zero j plus three k, ठीक है, प्लस के, मतलब ये कितना हो गया प्लस, प्लस थ्री के, प्लस के, मतलब दैट इज फोर के। मतलब इसका डॉट करोगे आप three into minus two that is equal to minus six, two into zero is zero और k that is equal to four, मतलब आपका आंसर जो है that will be minus two, ठीक है। तो आप इसको एक बार चेक कर लेना आराम से, ठीक है। This part is okay, I hope ये वाली चीज आपको समझ आ गई। इसी तरह से एक और क्वेश्चन पे आते हैं, देखो आप ध्यान से इस क्वेश्चन को थोड़ा ठीक, ठीक से देखना। आपको क्या करना है, इवेल्युएट द इंटीग्रल। ये एक्सरसाइज का क्वेश्चन है ग्रिफिथ्स का, इवेल्युएट द इंटीग्रल, इस इंटीग्रल को आपको इवेल्युएट करना, ठीक है, राइटिंग के लिए माफ करना, ठीक है। तो that is equal to J which is equal to, ये क्या गिवन है, e to the power minus r, उसके बाद del dot r upon r square, ठीक है। अब यहाँ पे क्या गिवन है, v, ठीक है। अब यहाँ पे देखना, यहाँ पे क्या गिवन है कि v is sphere of radius r centred at origin by two different methods. दो अलग अलग मेथड से यूज करना है, अपने को इवेल्युएट करना है, क्योंकि हमारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम में बस इवेल्युएशन इसका आएगा। चलो अब इसको हम कैलकुलेट करते हैं, ये क्या हो जाएगा v, ठीक है, एक स्फीयर है जिसका रेडियस जो है दैट इज आर है और सेंटर जो ओरिजिन पे है। अब इस चीज का मतलब क्या हो गया, e to the power e into minus r del dot r upon r square, इसका मतलब क्या हो गया four pi del cube r minus r naught, और आर नॉट की वैल्यू क्या है यहाँ पे जीरो, क्योंकि ये तो सिंपली ये इसका फॉर्मूला, इसका अगर चेक करोगे this is what del cube r, r को क्या किया मैंने आर माइनस आर नॉट कर दिया, जहां पे आर नॉट की वैल्यू जीरो, तो दिस इज सिंपली दैट। तो ये वाला पोर्शन क्या बन गया r minus zero, r minus r naught. अब एक बात बता, जीरो जो पॉइंट है वो तो पक्का है ना कि इस स्फीयर के सेंटर पे ही है, मतलब इसके अंदर ही पड़ेगा। अगर इसके अंदर है मतलब क्या करोगे, आर की जगह पे आप जीरो पुट कर दोगे, क्या करोगे four pi e to the power minus zero, e to the power minus zero plus zero, बात तो बराबर ही होते, आपका आंसर क्या हो जाएगा simply that will be equal to four pi, ठीक है। तो अगर आपके पास ऐसे छोटे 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 अगर ट्रिक्स हैं आपके पास, मतलब ये अगर आपको अच्छे से पता है तो आप आराम से कोई भी क्वेश्चन जो आप सॉल्व कर सकते हो। जैसे मान लो कि इसी का 1.48 है, ठीक है, इसका प्रॉब्लम नंबर जो है दैट इज 6, इसको मैं उठा लेता हूं, ठीक है। क्या गिवन है आपको, देखो r r to the power four plus r square r dot c, थोड़ा ध्यान से देखना, r dot c plus c to the power four ये गिवन है, और उसके बाद क्या है del cube r minus c और यहाँ पे डी टाउ है, ठीक है, मतलब वही volume element. Where v is sphere of radius 6, यहाँ पे वी क्या है, this is simply a sphere of radius, इसका जो रेडियस गिवन है that is 6 about the origin, ठीक है, अबाउट द ओरिजिन, और सी वेक्टर जो गिवन है that is 5 i cap plus 3 y cap, थोड़ा ध्यान से देखना, 3 y cap plus 2 z cap, मतलब आपका ये जो वेक्टर है ये उस स्फीयर के अंदर है या नहीं है वो हमें चेक करना है। स्फीयर है जिसका रेडियस 6 है, अब थोड़ा ध्यान से चेक करो, स्फीयर जो है इसका सेंटर आई थिंक ओरिजिन ही है, या आ, या दिस इज ओरिजिन। अब पॉइंट जो है 532, अब मैं देखो 532 पॉइंट कहीं भी हो सकता है, अगर यहां पे होगा 532 या इसके बाहर हो सकता है, मान लो कि 532। हमें क्या चेक करना है कि इससे ये जो डिस्टेंस है 532 का, ठीक है, ये जो डिस्टेंस ए है, ए जो है ये आर से रेडियस जो है जिसका रेडियस 6 है, 6 से बड़ा है या छोटा, अगर बड़ा है इसका मतलब इसके बाहर पड़ेगा, छोटा है तो इसके अंदर पड़ेगा। तो मैं ए की बात करता हूँ, ए क्या हो जाएगा मेरा 5 का स्क्वायर प्लस 3 का स्क्वायर प्लस 2 का square, that is given by A का स्क्वायर ही कर लेते हैं, 25 प्लस 9 प्लस 16, राइट। तो this is equal to Thirty four plus sixty, thirty four, right, this is thirty four plus sixty that is fifty, A square की वैल्यू फिफ्टी आ गई, और आपका आर स्क्वायर जो है that is simply thirty six, R square thirty six, मतलब ये जो पॉइंट आपका मिल रहा है ये सर्टनली इसके बाहर पड़ेगा। I hope this part is okay कि ये जो है आप थोड़ा ध्यान से देख लो, ए स्क्वायर की वैल्यू मैंने फाइंड करी, क्या किया, ये तो ओरिजिन है जीरो जीरो जीरो, तो आपने क्या किया फाइव माइनस जीरो का स्क्वायर प्लस थ्री माइनस जीरो का स्क्वायर प्लस टू माइनस जीरो का स्क्वायर, मतलब सिंपली क्या हो गया, सॉरी फाइव माइनस टू का square is four, sorry sorry for this, या so that is twenty five plus nine plus four and that is equal to कितना हो गया, twenty five plus nine that is equal to thirty four, thirty four plus eight that is equal to thirty eight. तो फिर भी ये बाहर ही है, राइट, ये फिर भी आपके बाहर ही पड़ रहा। अगर ऐसा बाहर होता है कहीं पे तो Dirac Delta Function की वैल्यू क्या करनी है, सिंपली जीरो, मतलब ये जो इंटीग्रेशन जो आपने तामझाम किया इसका आंसर सिंपली क्या हो जाएगा, that will be zero. तो ये जो है ना ये छोटे छोटे ट्रिक्स हैं जिनसे आप किसी भी तरीके मतलब ऐस इसका कोई भी क्वेश्चन जो है ना आराम से कर सकते हो। चलो एक और क्वेश्चन उठा लेते हैं यहाँ पे, आ, चलो बी क्वेश्चन उठा लेते हैं इसका। जैसे देखो मैं दिखा देता हूँ आपको, सारा ही सॉल्व करके दिखा देता हूँ। So R minus B, R minus B का whole square delta cube five R. अब ध्यान से देखो यहाँ पे एक प्रॉपर्टी आपकी यूज हो जाएगी d tau, where V is a cube of side two. यहाँ पे v जो है that is a cube of side two, side two मतलब एक क्यूब है जिसकी साइड लेंथ जो है that is two, centre on the origin and b की जो वैल्यू गिवन है, b आप चेक कर लो, b की जो वैल्यू गिवन है that is five x, sorry that is four y cap plus three z cap, ठीक है। अब थोड़ा ध्यान से हम देख लेते हैं यहाँ पे b हमारा ये है, ये हो गया। अब इस चीज का मतलब क्या है, इस चीज का क्या सेंस बनता है, थोड़ा ध्यान से देखना। ये क्यूब है, इसकी साइड लेंथ जो है that is to, ठीक है, सेंटर जो है उसका ओरिजिन पे है, ठीक है, कोई बात नहीं, क्योंकि अपने को क्या करना है यहाँ पे इस वाले पोर्शन को देखना, फाइव आर, आप याद करो डेल क्यूब फाइव आर को आपको हमेशा क्या करना है, आर के साथ यहाँ पे कुछ भी नहीं होना चाहिए, तो इसको क्या करोगे वन ओवर फाइव का क्यूब, ठीक है, मतलब मॉड बाहर रखो, मॉड को बाहर रखो और फाइव का क्यूब हो गया और डेल्टा ऑफ आर, मतलब सिंपली ये क्या हो गया one over one twenty five delta of R, और आर माइनस जीरो है क्योंकि कुछ भी नहीं है, राइट। तो इसको आप कैसे लिखोगे वन बाय वन ट्वेंटी फाइव और उसके बाद आर माइनस बी मॉड का होल स्क्वायर और del cube R, R minus zero, मतलब आर की जगह पे क्या करना है आपको जीरो पुट कर देना है डी टाउ। इसका मतलब one by one twenty five B का स्क्वायर, राइट, बी के मॉड का स्क्वायर, और बी आपका कितना, ध्यान से देख लो, अगर बी जो है ये इतना गिवन है तो यहां से बी स्क्वायर आप फाइंड कर सकते हो, that is फोर का स्क्वायर प्लस थ्री का square that is equal to twenty five, right. तो उसको वही करता हूँ one by one twenty five into twenty five, so that is simply equal to one by five, so this will be the answer. तो इसका तो देखो ग्रिफिथ्स के जितने Numerical थे वो सारे ही हमने यहाँ पे बैठे बैठे सॉल्व कर दिए। तो Dirac Delta Function यही है, ठीक है। आ-, आपने अगर इसकी पहली वीडियो अगर मिस करी तो प्लीज जाके उसको देख लेना, जहां पे मैंने थ्री डायमेंशनल और one D Dirac delta function समझा रखा। उसके बाद आप Dirac Delta Function का कोई भी Numerical उठा लो, ऐसे चुटकियों में सारे क्वेश्चन आपसे सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं जल्दी, और अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe कर लें। और उसके साथ एक चीज़ और कि हमारा एक टेलीग्राम ग्रुप है जहां पे हम IIT JAM की बेसिकली तैयारी कराते हैं, IIT JAM, JEST, TIFR वगैरह की हम तैयारी कराते हैं, वहां पे आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। और उसके साथ आप मेरे को अनअकैडमी पर भी फॉलो कर सकते हो, सारे लिंक आपको नीचे चल दिए हुए मिल जाएंगे, ठीक है। आपका जो टेलीग्राम का चैनल है that is T dot me, ठीक है, slash S O physics double nine double one, double nine double one, ठीक है। सो मिलते हैं जल्दी, सबसे पहले tata, take care, bye bye and good night, ठीक है, ओके बाय।